अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Maa Nahi Saas Hoon Main। आइंदा तो तहैया कर लिया कि इस राइटर का ड्रामा अब कभी नहीं देखना, क्योंकि हीरो जो सबका आइडियल हो जाया करता है उसी हीरो को ही इसने विलन बना दिया। इसको समझ ही नहीं आई कि हीरो का करेक्टर कैसा होता है और फिर विलन का करेक्टर कैसा होना चाहिए। हमें तो इस ड्रामे का एंड भी कोई अच्छा होता मालूम नहीं होता, क्योंकि शाइस्ता जो अरीज को छत से गिराना चाहती है तो ऐसे में अदरीस साहिब भी आ गए और वो जल्दी से प्रॉपर्टी के कागजात ले आए, क्योंकि उन्हें हमेशा प्रॉपर्टी ही तो दिखाई दी है, रिश्तों को तो उन्होंने कभी अहमियत दी ही नहीं। अब यहाँ पर आए तो अरूज को ब्लैकमेल करने लगे, एक तरफ तुम्हारी बेटी है और दूसरी तरफ ये सारी जायदाद, अभी के अभी इस पर साइन करो फिर तुम्हारी बच्ची की जान बच सकती है। अरूज चूंकि एक माँ है और माँ के सामने औलाद से बढ़कर कभी कुछ नहीं हुआ करता, इसलिए वो तैयार हो जाती है, ठीक है मैं इस पर साइन करूँगी, लेकिन मेरी बच्ची को एक खरोश भी नहीं आनी चाहिए। अब तो शाइस्ता बहुत खुश हो जाती है कि फाइनली जिसके लिए 20 से 25 साल इंतज़ार किया वो चीज़ एक साइन की दूरी पर है। वो तो एक्साइटेड होकर आगे बढ़कर अरूज को देखने लगी कि वो कैसे साइन करेगी। तो ऐसे में वसाई, जिसने शाइस्ता पर ही नज़र रखी थी, शाइस्ता ज़रा सा आगे बढ़ी तो वसाई पीछे से जाकर जल्दी से अरीज को खींच लेती है। शाइस्ता तो देखती रह गई, लेकिन अब अरीज शाइस्ता के पास नहीं वसाई के पास है। वसाई ने तो अपना नमक हलाल कर दिया। तो अब जब बच्ची अरूज के पास आई तो वो ज़रा होश में आई और अब इतराते हुए कहने लगी, नहीं करूँगी मैं साइन, दफ़ा हो जाए आप लोग मेरे घर से, आप लोगों की हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी पर नज़र रखने की। अब तो अरूज इन्हें घर से निकाल कर ही दम लेगी। ऐसे ही परेशानी के आलम में शाइस्ता और अदरीस अपने कमरे में आ जाते हैं कि अब पैकिंग करनी ही पड़ेगी। आकर शाइस्ता अपने बीते वक्त को याद करने लगी, क्या कुछ नहीं किया मैंने इस दौलत को हासिल करने के लिए, अपने बेटे को महरीन की गोद में डाल दिया, सारी उम्र अपने बेटे को प्यार करने को तरसी और अरूज को भी तो फेंक दिया था, फिर ये सब कुछ कैसे हो गया? बाजी मेरे हक में क्यों नहीं हुई, जबकि मैंने तो बहुत ही होशियारी से सब कुछ खेला था। अब सलमान भी माँ बाप की जो ये बातें सुन रहा था तो आगे आकर उसमें भी आखिरकार गैरत आ ही गई। आनी तो नहीं चाहिए थी, क्योंकि वो अपने माँ बाप की फितरत को, उनके हर राज को जानता ही था, तो फिर अचानक ये गैरत आखिर क्यों आ गई? ओ last episode है ना, last episode में कुछ तो थ्रिलिंग सीन होना ही था। तो यहाँ पर सलमान अब अपने माँ बाप पर भड़कने लगा, जो कि भड़कते हुए ज़रा भी अच्छा नहीं लग रहा, क्योंकि ये भी तो उनका ही खून है, उनके जैसा है। लेकिन यहाँ पर अपने माँ बाप से कहने लगा कि आप लोगों ने अरीज पर हमला करने की कोशिश की, जानते भी हैं वो मेरी बेटी थी, सब कुछ कबूल है, लेकिन मेरी बेटी को आप नुकसान पहुंचाए ये कबूल नहीं।
ऐसे में सलमान जो पिस्टल लेकर आया था अरूज और महरीन को रास्ते से हटाने के लिए, वो अपने ही माँ बाप पर तान देता है और यहाँ पर हो सकता है अदरीस साहब की मौत हो जाए और शाइस्ता फिर पागल हो जाएगी, क्योंकि शाइस्ता का अंजाम इतनी आसानी से तो नहीं होना चाहिए, उसे तो अजियतनाक मौत आनी चाहिए। अब यहाँ पर सलमान को रियलाइज़ हो गया कि उसने गलती की, इसलिए तो वो दिल से चाहता है महरीन से माफ़ी मांगता है। महरीन तो पहले ही इस ताक में बैठी थी कि सलमान आए और वो उसे जल्दी से माफ़ कर दे, क्योंकि वो सलमान को अपना बेटा ही मानती है, कभी उसने शाइस्ता का समझा ही नहीं। ऐसे में सलमान अरूज से भी माफ़ी मांगता है, लेकिन अरूज का ज़र्फ़ इतना बड़ा नहीं जितना महरीन का है, इसलिए अरूज चाहकर भी सलमान को माफ़ नहीं कर पाएगी। तो दूसरी तरफ सलमान ने चूँकि एक खून किया है, खून की सज़ा तो होनी ही चाहिए, कानून की नज़र में या तो उम्र कैद है या फिर फांसी। हमें ऐसा लगता है कि सलमान को सज़ा हो जाएगी, क्योंकि अगर इस राइटर को कानून के बारे में कुछ मालूम है तो फिर सज़ा तो होनी ही चाहिए, अदरवाइज़ ये राइटर तो हमेशा अपनी ही मर्ज़ी करता है। अगर सलमान को सज़ा हो गई तो काफ़ी अरसा गुजार दिया जाएगा और फिर हमें अरूज की स्ट्रगल दिखाई जाएगी कि किस तरह से वो अपने घर को, अपनी बेटी को और अपने बिजनेस को मैनेज कर रही है और अपनी लाइफ में बहुत मुतमिन है। वो एक औरत होकर भी अपनी लाइफ में मुकम्मल ही दिखाई जाएगी, क्योंकि मर्द के सहारे की अब उसे ज़रूरत नहीं। मर्द का सहारा पाकर उसने देख लिया कि किस कदर जलील हुई, उससे बेहतर है कि वो अकेले ही ज़िंदगी गुजार ले।